Hello friends, welcome my to channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो होगी बहुत ही इंटरेस्टिंग और शानदार अपडेट के बारे में जो जानकारी है वो आप सभी को मैं यहाँ पर देने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, एसएससी की तरफ से आपको यहाँ पर जो परमानेंट जो नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर निकाली गई है। यानी कि काफ़ी सारी जो पोस्ट है वो आपको दी गई है, अलग अलग कैटेगरी के अंदर पोस्ट आपकी दी गई है। टोटल लगभग 2000 प्लस आपको जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएंगी इन एसएससी के अंदर। लेकिन सबसे बड़ा जो क्वेश्चंस मैंने देखा है जब से मैंने आपको अपडेट दी है दो तीन दिन से, उसके बाद में रेगुलरली मेरे पास जो कमेंट आ रहे हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट आ रहे हैं कि सर इसका जो हमें वैकेंसी है वो कहाँ से मिलेगी, ठीक है। यानी कि ज़्यादातर कैंडिडेटों को सिर्फ ये नोटिफिकेशन ही मिलकर रह गया है, लेकिन उनकी जो वैकेंसियाँ हैं वो कहाँ से मिलेंगी ये चीज़ आपको उनको नहीं मिल रही है। वो पूरे वेबसाइट पर देख चुके हैं या फिर जो सरकारी रिजल्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर भी जाकर देख चुके हैं, लेकिन उनको एसएससी की जो पोस्ट है वो वहाँ पर नहीं दिख रही है। यानी कि जो ऑफिशियल जो नोटिस है एसएससी के से नर्सिंग ऑफिसर से रिलेटेड, तो वो वहाँ पर नहीं दिख रहा है। तो वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एसएससी का जो नोटिफिकेशन है या फिर नर्सिंग ऑफिसर की जो डिटेल है वो आप कहाँ से ले ले सकते हैं, तो वो उस चीज़ के बारे में यहाँ पर जो जानकारी है वो आप सभी को दूँ, आप सभी को यहाँ पर देने वाला हूँ। सबसे पहले देख लीजिएगा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी की तरफ से आपको जो परमानेंट नर्सिंग ऑफिसर की जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर निकाल दी गई है, जिसका जो एडवर्टाइजमेंट आपको यहाँ पर रिलीज़ कर दिया गया है। Date of the application form की अगर मैं डिस्कस करूँ तो 26 फरवरी से आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म की डेट यहाँ पर स्टार्ट है, यानी कि 26 फरवरी से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है और लास्ट डेट रहेगी आपकी 18 मार्च, ठीक है। यानी कि 18 मार्च तक आप क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को आप अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में आप इस वैकेंसीज को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है वो 18 मार्च तक आप अपनी वैकेंसीज को ज़रूर अप्लाई कर लें, ठीक है। इसमें देख लीजिए उन्नीस अठारह मार्च तक इसकी एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हैं, उन्नीस मार्च तक आप पेमेंट काट सकते हैं और भी उसके बाद में अगर कोई दिक्कत हो जाती है तो करेक्शन की डेट भी आपको यहाँ पर दी गई है कि आप करेक्शन कितना टाइम से लेके कितने टाइम तक के बीच में आप करेक्शन कर सकते हैं। तो इसमें देख लीजिए करेक्शन आपको 22 मार्च से लेकर 24 मार्च यानी कि पूरे दो दिन का टाइम मिलेगा आपको। अगर आपकी कुछ मिस्टेक हो जाती है तो आप उसके अंदर करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर किसी कैंडिडेट को फिर भी अगर कोई डाउट है तो ये टोल फ्री नंबर आपको दिए गए हैं, इस टोल फ्री नंबर पर आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट ही आप कॉल कर सकते हैं और आप डिटेल में यहाँ पर चीज़ें पूछ सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में अगर मैं चर्चा करूँ तो ये देख लीजिए, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है S S C dot G O V dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको दी गई है। देख लीजिए ये आपको ये चीज़, ये जो आपका नोटिस है यानी कि ये जो ऑफिशियल नोटिस है, ये नोटिस तो सभी कैंडिडेटों को मिल ही चुका होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, सभी कैंडिडेटों के पास ये नोटिफिकेशन पहुंच चुका होगा।
लेकिन जो सबसे बड़ी और इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पर आएगी सर, हमें पोस्ट देखनी है कि ऑफिशियल पोस्ट हमें कहाँ से मिलेंगी या फिर कहाँ कहाँ से पोस्ट आई है, क्योंकि एसएससी एक सेंटर की वैकेंसी है तो अलग अलग जगह आपको पोस्ट यहाँ पर देखने को मिलेंगी एसएससी के लिए। तो आपको क्या करें, जब अगर आपके पास यह नोटिस है तो आपको क्या करना है, ये आपको यहाँ पर लिंक दिए हुए हैं, देख लीजिएगा पोस्ट डिटेल्स लिंक, ठीक है, यानी कि पोस्ट की डिटेल का आपको यहाँ पर ये लिंक आपको प्रोवाइड किया गया है, देख लीजिएगा। कमेंट बॉक्स के अंदर भी मैं डाल दूंगा इस लिंक को, आप डायरेक्टली वहां से जाके आपकी एसएससी की जो पोस्ट डिटेल है वो आपने देख सकते हैं। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपको ये ऑफिशियल जो वेबसाइट है ये डायरेक्टली एसएससी की जो डिटेल है, इनकी वैकेंसी डिटेल है, उसके ऊपर आपको लेके जाएगा, जिसके अंदर आपको मांगा जाएगा post details staff selection commission. तो आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देख लीजिएगा वैकेंसी दी गई है, 21 के अंदर आई थी, 22 के अंदर, 23 के अंदर। तो आपको क्या करना है, फेज 2024 सिलेक्शन पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर एक जो सबसे बड़ा आपके पास क्वेश्चन पूछा जाएगा ये देख लीजिएगा, central region, eastern region, Karnataka region, Madhya Pradesh region, north eastern और नॉर्थन रीजन, ठीक है, ये सारे आपको रीजन दिए गए हैं। साउथर्न रीजन, वेस्टर्न, इसके अंदर क्या है मैं आप, आपको बता दूं, ये जितने भी रीजन दिए गए हैं इन सभी रीजनों के अंदर अलग अलग आपको नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट देखने को मिलेंगी और साथ ही साथ आपकी पहले सुविधा पोस्टिंग भी यहाँ पर अलग अलग रहेगी। अगर आप मान लीजिए मध्य प्रदेश रीजन से अगर अप्लाई करेंगे तो आपकी पोस्टिंग मध्य प्रदेश के अंदर रहेगी। अगर आप कर्नाटक से अप्लाई करते हैं तो आपकी जो है पोस्टिंग है वो कर्नाटक रहेगी। अगर आप सेंट्रल रीजन से करते हैं तो आपकी पोस्टिंग सेंट्रल रीजन से रहेगी। तो इनमें से आप किसी के ऊपर भी क्लिक करेंगे तो आपको जो डिटेल है वो देखने को मिल जाएगी पोस्ट के बारे में। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं सेंट्रल रीजन के ऊपर मैंने क्लिक किया, ये यहाँ पर देख लीजिए दोनों ऑप्शन आपके फिलअप हो चुके हैं। तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली सेलेक्ट के वो सर्च के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी जो सेंट्रल रीजन के अंदर, ठीक है, यानी कि सेंट्रल रीजन के अंदर जितनी भी पोस्ट निकली है एसएससी की तरफ से, वो जितनी भी पोस्ट निकली है एसएससी की तरफ से वो सारी पोस्ट आपको देखने को मिल जाएंगी। देख लीजिएगा एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया है, रीजन आपको यहाँ पर दे दिया गया है, उसके बाद में आपको पोस्ट कैटेगरी और पोस्ट का नेम भी दिया गया है। तो सबसे पहले देख लीजिए आपको पोस्ट कोड और पोस्ट का नेम दिया गया है, जिसके अंदर देख लीजिएगा जूनियर इंजीनियरिंग की पोस्ट है, सेंट्रल रीजन के अंदर नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है, मेडिकल लेबोरेटरी की पोस्ट है, फार्मासिस्ट की पोस्ट है, स्टोप की स्टोर कीपर की पोस्ट है, उसके बाद में लेबोरेटरी असिस्टेंट की, साइंटिफिक असिस्टेंट की, इस प्रकार से काफ़ी सारी पोस्ट हैं, लैब टेक्नीशियन वगैरह काफ़ी सारी अलग-अलग पोस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो जैसे ही आप देखिए इसके ऊपर साइड से स्क्रॉल करोगे तो आपको पे स्केल भी देखने को मिल जाएगा कि नर्सिंग ऑफिसर का पे स्केल लेवल 7 के हिसाब से आपका रहेगा, जिसमें चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपकी बेसिक रहेगी और एक लाख बयालीस हज़ार रुपये जो सैलरी है वो आपकी पहुँच सकती है। यहाँ पर देख लीजिए एक्शन के बटन पर आप क्लिक करोगे, यानी कि नर्सिंग ऑफिसर के सामने जब आप एक्शन के बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास पूरी डिटेल निकल कर आ जाएगी नर्सिंग ऑफिसर से रिलेटेड। तो यहाँ पर देख लीजिएगा पोस्ट कोड आपको दिया गया है, पोस्ट का नेम आपको दिया गया है, nursing officer, place of the posting, यानी ये सेंट्रल रीजन की आपने वैकेंसी डिटेल की है, तो ये देख लीजिए पैलेस ऑफ द जो पोस्टिंग इसकी रहेगी वो आपको उत्तर प्रदेश यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। यानी कि पैलेस ऑफ द पोस्टिंग आपकी उत्तर प्रदेश रहेगी। उसके बाद में यहाँ पर आपको qualification के बारे में भी देखने को मिलेगा, देख लीजिएगा। एजुकेशन डिटेल के बारे में भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि कौन-कौन कैंडिडेट इसके अंदर क्वालिफाई हैं भरने के लिए। तो यहाँ पर देख लीजिएगा बीएससी हॉन्स नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं, पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट भी इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट है वो एक वो कैंडिडेट भी इस वैकेंसीज को अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में डिप्लोमा इन द जनरल यानी कि जो जीएनएम वाले कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, यहाँ पर 50 बेडेड हॉस्पिटल का आपको क्या होना चाहिए, यहाँ पर एक्सपीरियंस है वो आपका यहाँ पर मांगा गया है, ठीक है। जीएनएम वाले जो कैंडिडेट हैं उनके पास यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। वो भी 1 ईयर का आपका जो एक्सपीरियंस है वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। बाकी जो BSc nursing, post BSc nursing candidate हैं उनके लिए यहाँ पर कोई भी देख लीजिएगा, आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में पर मैं दिखा रहा हूँ, S S C dot G O dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर BSc, post BSc, MSc nursing उनके पास नहीं मांगा गया है, जी जीएनएम वाले कैंडिडेटों के पास यहाँ पर एक्सपीरियंस आपका मांगा गया है। उसके बाद में डिपार्टमेंट डिटेल आपको यहाँ पर दी गई है, जिसके अंदर ministry name, department name, office name सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दी गई है। जो वैकेंसी है उसका पे लेवल आपको दिया गया है चौवालीस हज़ार नौ सौ बेसिक रहता है, एक लाख बयालीस हज़ार तक आपकी सैलरी जा सकती है। एज लिमिट के बारे में अगर मैं डिस्कस करूँ तो एज लिमिट रहेगी एटीन थर्टी, यानी कि एटीन इसकी मिनिमम एज लिमिट है, थर्टीन इसकी सॉरी थर्टी इसकी मैक्सिमम, यानी कि तीस साल तक का जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में कैटेगरी वाइज वैकेंसी आपको यहाँ पर दी गई, जिसके अंदर देख लीजिए जनरल कैटेगरी की पोस्ट है, एसटी की, एससी की, ओबीसी की और ईडब्ल्यूएस और ईएसएम, ठीक है। ये सारी डिटेल है इस वैकेंसी से रिलेटेड। एसएससी की जो वैकेंसी से रिलेटेड मैंने आपको सारी जो डिटेल है वो आपको प्रोवाइड करा दी गई है, देख लीजिएगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने आपको जानकारी देने की कोशिश की है, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट ये बोल रहे थे सर हमें जो पोस्ट डिटेल है वो नहीं मिल रही है, तो आप जिस भी रीजन से एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करेंगे उस रीजन की आप पहले डिटेल देख लीजिए, उनके अंदर आपको नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है या नहीं वो सारी चीज़ आपको मिल जाएंगी। तो अलग-अलग आपको रीजन भी मैंने आपको बता दिए है, सात या आठ रीजन है, उनमें से आप किसी से भी अप्लाई करने की करेंगे या फिर करना चाहते हैं तो वो आप डिटेल ज़रूर देख लीजिएगा और लास्ट डेट का आप ज़रूर ध्यान रखें इस वैकेंसीज़ के अंदर। तो अब सभी कैंडिडेटों के लगभग डाउट क्लियर हो चुके होंगे कि एसएससी की वैकेंसी की जो पोस्ट डिटेल है नर्सिंग ऑफिसर की वो कहाँ से मिलेगी। तो इसकी जो लिंक है पोस्ट डिटेल का एक स्पेशल लिंक दिया गया है एसएससी की तरफ से, तो वो लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स के अंदर पिन कर दूंगा, तो डायरेक्ट वहाँ से जाके आप एसएससी की जो पोस्ट है वो आप दे सकते हैं, ठीक है। अगर फिर भी अगर एसएससी से रिलेटेड अगर कोई डाउट आपके दिमाग में रह गया है या फिर क्वेश्चंस आपको पुटअप करना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। आपको एसएससी से रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो डाउट है तो उन सभी के मैं डाउट है बिल्कुल क्लियर कोशिश करूँगा। नेक्स्ट वीडियो आपके पास लेके आऊँगा आपके डाउटों से रिलेटेड और आपको एसएससी के वैकेंसी से रिलेटेड कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो थैंक यू सो मच। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, साथ ही साथ अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर इस वीडियो को शेयर कर दें जिससे उनसे पता लग सके कि एसएससी की तरफ से आपको परमानेंट जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिल रही है। जय हिंद।